श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। दर्शकों, आज मैं आपको जो उपाय बताने जा रही हूँ, ये मंगलवार के दिन रात्रि के समय किया जाता है। इस उपाय को करने से आपके घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है, घर में होने वाले लड़ाई झगड़े शांत हो जाते हैं। इस उपाय को प्रत्येक मंगलवार के दिन करते रहना चाहिए। इस उपाय में आपका एक रुपया भी खर्च नहीं होने वाला है। मात्र दो लौंग और एक कपूर के टुकड़े से आपको ये उपाय करना है। इतना सरल उपाय है। इस उपाय को करने से घर में सुख शांति बनी रहेगी। जिस घर में सुख शांति बनी रहती है वहाँ पे माता लक्ष्मी का वास होता है। घर में कलह कलेश होती है वहाँ पर दरिद्रता निवास करती है। ऐसे में मंगलवार के दिन कुछ छोटे-छोटे आसान से उपाय हैं जो घर की नकारात्मक ऊर्जा को बाहर करने में सहायक होते हैं। इनको करते रहना चाहिए। आज रात्रि सोने से पहले यानी मंगलवार को रात्रि के समय सोने से पहले आपको करना क्या है कि दो लौंग लेनी है और एक कपूर का टुकड़ा लेना है। जब घर में बिल्कुल शांति का माहौल हो उस समय आपको उन दोनों लौंगों को और एक कपूर के टुकड़े को किसी भी हनुमान जी की मूर्ति के सामने रखना है और ओम हन हनुमते नमः मंत्र का ग्यारह बार जाप करना है। उसके बाद हनुमान जी से प्रार्थना करें कि घर में किसी तरह की लड़ाई झगड़े होती हैं वे शांत हो जाएं और जो भी बुरी शक्ति घर में प्रवेश कर चुकी है, नकारात्मक ऊर्जा फैल चुकी है, वो समाप्त हो जाए। उसके बाद उन दोनों को यानी कि दो लौंग और कपूर के टुकड़े को हाथ पर रखकर आपको पूरे घर में हाथ की मुट्ठी बांधकर घुमा देना है। घुमाने के बाद आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ चुपचाप कपूर को जलाकर उसके ऊपर उन दोनों लौंगों को रख के जला दें। ऐसा करने से आपके घर की बुरी शक्तियां घर से बाहर होंगी और घर में पॉजिटिव एनर्जी फैलेगी, जिससे कि आपके घर में धन आने का नया नया मार्ग खुल जाएगा और माँ लक्ष्मी की असीम कृपा होगी। कोई भी बुरी शक्ति आपके घर में प्रवेश नहीं करेगी। तो इसका उम्मीद है बहुत अच्छे से आप लोगों को ये उपाय समझ आया होगा। उपाय अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें।